मध्य प्रदेश की मंडियों में नई सोयाबीन की आवक शुरू हो गई है। उत्पादन में गिरावट के बाद सोयाबीन किसानों को दोहरा झटका लगा है। दरअसल मालवा का पीला सोना कहे जाने वाले सोयाबीन के दाम जमीन पर आ गए हैं। मुनाफा तो दूर, किसान लागत मूल्य निकालने की जद्दोजहद कर रहे हैं। नीमच जिले के मनासा से किसानों की परेशानी का वीडियो भी सामने आया है। इसमें किसान मंडी के बाहर अपना दुख जाहिर करते हुए कहते हैं कि इतना कम रेट में बेचने से बेहतर है कि हम अपना सोयाबीन पानी में बहा दें। किसानों का कहना है कि इकतीस सौ रुपये रेट मिल रहा है, इससे तो लागत निकालना भी मुश्किल है। बीज, खाद, डीजल सब महँगा, लेकिन उपज सस्ता, ये कहाँ का न्याय है। दरअसल मध्य प्रदेश का मालवा निमाड़ क्षेत्र सोयाबीन के लिए जाना जाता है। सोयाबीन की खेती करने वाले किसान भी समृद्ध रहे हैं, लेकिन पिछले साल से ही सोयाबीन किसानों की किस्मत में ग्रहण लगी हुई है। सोयाबीन की फसल जून और जुलाई के महीने में बोई जाती है, जबकि इसकी कटाई दीपावली के पहले हो जाती है। किसानों को सबसे ज्यादा उम्मीद सोयाबीन की फसल पर रहती है, लेकिन अब ये उम्मीद भी टूटती दिखाई दे रही है। इस बार मौसम की मार और तमाम वायरस की वजह से सोयाबीन की पैदावार में कमी आई है। इसके बाद किसानों को सोयाबीन के दाम की दोहरी मार उठानी पड़ रही है। मंडियों में सात हजार रुपये क्विंटल बिकने वाला सोयाबीन आज बमुश्किल आधी कीमत यानी पैंतीस सौ रुपये में बिक रहा है। किसानों का कहना है कि एक एकड़ में उपज का भाव बारह हजार रुपये तक ही मिल रहा है, जबकि लागत पंद्रह हजार है, यानी फायदा तो दूर, सोयाबीन घाटे का सौदा बन गया है। नीमच, मंदसौर, खंडवा, भोपाल समेत अन्य जिलों की मंडियों का भी यही हाल है। Bureau report, market times TV.